हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को मानचित्र से संबंधित आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में 10 नंबर के सवाल आते हैं। सिर्फ आप इस वीडियो को 15 मिनट तक देख लीजिए, आपको 100 परसेंटेज एकदम लिखित गारंटी देते हैं कि जितने भी प्रश्न आपको मानचित्र पे यहाँ पे भर के बताएंगे, इससे एक क्वेश्चन भी कल के पेपर में आपके बाहर नहीं जाने वाला है। देखिए, इस प्रकार से आपका ये एक प्रकार का पेपर है, इसमें आपको मानचित्र से संबंधित इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है और ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में 10 नंबर का पूछा जाता है। तो आप सभी को ऐसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं कि इन प्रश्नों के बाहर आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और जितने प्रश्न बता रहे हैं और सीधे आपको मानचित्र पे भर के भी बताएंगे कि कल के पेपर में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम न हो। तो फ्रेंड्स, आपका समय न गवाते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, आपके सामने एक क्वेश्चन लिखा गया है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो प्रश्न है वही प्रश्न यहाँ पे आप सभी को बताने वाले हैं। देखिए, पहला प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था? ये था आपका चंपारण, और साथ में याद रखिए चंपारण पड़ता है बिहार में। अब देखिए मानचित्र पे आप कैसे भरेंगे, तो यह है आपके सामने मानचित्र, यह है आपका उत्तर प्रदेश, यह है आपका बिहार। यहाँ पे आप क्या कीजिए, यहाँ से आप यहाँ से खींचिएगा, ठीक है, और ये क्या भर दीजिएगा, चंपारण, चंपारण, ठीक है। यहाँ पे आपका बिहार में क्या है, चंपारण। तो आप सीधे प्रश्न को याद रखिएगा कि आपसे बोर्ड के एग्जाम पूछेगा नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ से हुआ था, तो चंपारण बिहार से। पहला प्रश्न ये लिख लीजिए। आप कॉपी भी क्या कीजिए कि इसे एक बार सिर्फ लिख लीजिए, आपको ये प्रश्न याद हो जाएगा, लिखते लिखते याद हो जाएगा। देखिए, अगला प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि किसान सत्याग्रह, सीधे प्रश्न आपसे पूछेगा कि वह स्थान बताइए जहां से किसान सत्याग्रह आंदोलन प्रारंभ हुआ था। तो ये आपका हुआ था खेड़ा, और खेड़ा कहाँ पे है, तो आपका गुजरात में है। तब देखिए इस प्रश्न को कैसे भरेंगे, तो यह है आपके सामने मानचित्र। देखिए, आपको बार बार जब मानचित्र देखेंगे तो ये मानचित्र एकदम आपके दिमाग में छप जाएगा, इसीलिए आप बार बार देखिए और बार बार जो भरा रहे हैं उसको देखिए। देखिए, ये है आपका गुजरात, गुजरात में यहाँ पे पड़ता है खेड़ा, यहाँ से आप लिख सकते हैं खेड़ा, ठीक है। सिर्फ एक बार देख लीजिए, एक बार देखेंगे तो आपको पूरा याद हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, आप आपसे प्रश्न पूछता है कि वह स्थान बताइए जहाँ से सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह प्रारंभ हुआ था। तो सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह कहाँ से हुआ था, तो ये हुआ था आपका अहमदाबाद गुजरात में, यानी अहमदाबाद से हुआ था और अहमदाबाद पड़ता है गुजरात में। तो देखिए, ये आपके सामने मानचित्र है, ये है आपका गुजरात और यहीं पे पड़ता है आपका इसके बगल में अहमदाबाद। यहाँ से लिख सकते हैं अहमदाबाद, अहमदाबाद, ठीक है, यहाँ भर लिया आप अहमदाबाद। फिर इसके बाद देखिए अगला प्रश्न, आप सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये कल के पेपर में आपको हंड्रेड परसेंटेज देखने के लिए मिलेगा कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ से प्रारंभ हुआ था। तो ये था आपका अमृतसर, यानी कहाँ पे हुआ था जालियांवाला बाग हत्याकांड? ये अमृतसर में हुआ था। ये अमृतसर है कहाँ पे आपका? तो पंजाब में। कहाँ पे? पंजाब में, याद रखिए। अब देखिए मानचित्र पीछे भरेंगे कैसे, ये आपके सामने मानचित्र है, ये पड़ता है आपका पंजाब, और पंजाब में आप इस तरह करके अमृतसर भर सकते हैं। ये अमृतसर भर लीजिए, अमृतसर, ठीक है। बस जितना प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि इन सभी प्रश्नों के एक बार सिर्फ देख लीजिए। कल के बोर्ड के एग्जाम में यदि एक क्वेश्चन भी बाहर चला गया इससे ना, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख लिख दीजिएगा तुरंत कि सर आपका पढ़ाया जो क्वेश्चन है नहीं फंसा है। हम गारंटी देते हैं आप सभी को हंड्रेड परसेंटेज क्वेश्चन ये आपके कल के पेपर में फंसेगा। अगला प्रश्न देखिए, असहयोग आंदोलन का उद्घोषण हुआ था। देखिए यहाँ पे प्रश्न सीधा सीधा ये पूछा जाता है कि असहयोग आंदोलन क्यों महात्मा गांधी जी के द्वारा स्थगित कर दिया गया था। तो ये जो चौरी चौरा हत्याकांड 1922 ईस्वी में हुआ था, इसके कारण आपका असहयोग आंदोलन को क्या किया गया था, स्थगित कर दिया गया था। ये आपका चौरी चौरा कहाँ पे है? तो आपके उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिला में है। तो यहाँ पे क्या है आपका चौरी चौरा। अब देखिए चौरी चौरा कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। ये आपके सामने मानचित्र है, मानचित्र में क्या है ये उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में यहाँ पे पड़ता है चौरी चौरा। यहाँ पे लिख दीजिए चौरी चौरा, चौरी चौरा भर दिए, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए आप, सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ, यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है, जो 1930 ईस्वी में सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ होता है, कहाँ से होता है? तो साबरमती आश्रम से होता है। और ये साबरमती आश्रम कहाँ पे है? तो गुजरात में। तो अब देखिए इसे आप गुजरात में कैसे दिखाएंगे, ये आपका गुजरात है, आप यहाँ पे बगल में इसको दिखा दीजिएगा साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम दिखा दिए। यानी खेड़ा भी गुजरात में, अहमदाबाद भी गुजरात में और साबरमती आश्रम भी गुजरात में है। अब देखिए अगला प्रश्न, महात्मा गांधी जी ने नमक कानून भंग किया था, यानी कि महात्मा गांधी जी ने नमक कानून जो भंग किया था कहाँ से किया था? ये किए थे आपके महात्मा गांधी जी के द्वारा डांडी से। और ये डांडी आप याद रखिए डांडी कहाँ पे पड़ता है? तो ये भी आपका गुजरात में ही पड़ता है। तो देखिए ये आपके सामने मानचित्र है, यहाँ पे पड़ता है आपका डांडी, इसी के आसपास में क्या पड़ता है? डांडी। इसको खींच के यहाँ पे लिख दीजिएगा डांडी, ठीक है। आप भर लिए, डांडी भी भर दिए। तो इस प्रकार से भरिएगा, जैसे भर रहे हैं इसी प्रकार से आपको भरना है। अगला प्रश्न देखिए आप, चंद्रशेखर आज़ाद शहीद हुए थे। तो चंद्रशेखर जो आज़ाद शहीद हुए थे ये हुए थे आपके प्रयागराज में, यानी कि इलाहाबाद। देखिए आप प्रयागराज कैसे भरेंगे, तो ये आपके सामने मानचित्र है। प्रयागराज कहाँ पे पड़ता है आपका? उत्तर प्रदेश में। और यहाँ पे आप दिखा सकते हैं इसी के अगल बगल यहाँ पे आप इलाहाबाद, प्रयागराज दिखा सकते हैं, ठीक है। जितने प्रश्न बता रहे हैं आप इन प्रश्नों को याद रखिएगा। तो यहाँ पे प्रयागराज भर लीजिए, प्रयागराज, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको भरना है। तो देखिए आप इन सभी सवालों को, जैसे चंपारण बिहार में है, चौरी चौरा आपका उत्तर प्रदेश में, प्रयागराज उत्तर प्रदेश में, अमृतसर जो है आपका कहाँ पे है, तो ये है आपका पंजाब में, साबरमती आश्रम, खेड़ा, अहमदाबाद, डांडी, ये सभी कहाँ पे आपके गुजरात में। इन सभी प्रश्नों को आप ज़रूर याद रखिएगा। देखिए अब एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपका प्रारंभ होता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन से संबंधित। एक नंबर यहाँ से प्रश्न आपका फिक्स है एकदम। देखिए आपको जो बताएंगे ना, बस इतना ही आप याद रख लीजिए, कल के पेपर में यही प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेगा। देखिए क्या है कि सितंबर 1920 में देखिए प्रश्न कैसे बनता है, पर प्रश्न ऐसे बनेगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था तो कहाँ पे हुआ था। देखिए यहाँ पे महीना याद रखिएगा, जब सितंबर 1920 कहेगा तो ये हुआ था आपका कलकत्ता में, और कलकत्ता आप सभी को पता है कहाँ पे पड़ता है, तो पश्चिम बंगाल में। चलिए आप सभी को पश्चिम बंगाल दिखाते हैं। तो देखिए ये जो आपका होता है बांग्लादेश होता है, ठीक है, और इसके बगल में ये क्या है आपका पश्चिम बंगाल है, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या है पश्चिम बंगाल, यहाँ से आप भर दीजिएगा इसको पश्चिम बंगाल, मतलब कलकत्ता भरिएगा, कलकत्ता। इसका मतलब कलकत्ता जब भरेंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि 1920 में, यहाँ ध्यान दीजिएगा कि 1920 में मतलब सितंबर 1920 में जो कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। तो इस प्रकार से भर लेंगे ना आप कलकत्ता। जब यहाँ पर महीना आप जरूर याद रखिएगा, सवाल पढ़ते समय थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा कि कौन सा यहाँ पे महीना दिया है, सितंबर दिया है या दिसंबर दिया है। सितंबर 1920 देगा तो कलकत्ता भरिएगा। अगला प्रश्न देखिए, दिसंबर 1920, यहाँ याद रखिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन दिसंबर 1920 में कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था आपका नागपुर में। तो यहाँ पे जब दिसंबर महीना कहेगा तो नागपुर, तो अब देखिए नागपुर पड़ता क्या है, तो ये पड़ता है महाराष्ट्र में। ये है आपका, देखिए ये तो गुजरात आप समझ गए होंगे, ये है आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में यहाँ पे आप कहीं से भर लीजिएगा, ये मतलब नागपुर देखिए इसके करीब में पड़ता है ना, इसके यहाँ पे पड़ता है करीब में। यहाँ पे आप क्या करेंगे, नागपुर भर लेंगे, नागपुर, यानी कि यहाँ पे देखिए नागपुर भर लिए, यानी कि दिसंबर, दिसंबर 1920 में जो नागपुर में अधिवेशन हुआ था, आप इस प्रकार से भरेंगे। अब देखिए अगला अधिवेशन पूछता है कैसे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सन 1927 में हुआ था। तो कहाँ पे हुआ था ये, सन 1927 का आएगा तो मद्रास में हुआ था। मद्रास आपका कहाँ पे पड़ता है, तो चेन्नई में, और चेन्नई कहाँ पे है, तो आपका तमिलनाडु में। तो चलिए आपको भर के बताते हैं। देखिए आप मानचित्र में आएंगे तो ये आपको पड़ता है कहाँ, ये पड़ता है आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु में यहाँ पे पड़ता है आपका मद्रास, यहीं पे पड़ता है मद्रास। तो इस प्रकार से भर सकते हैं मद्रास।
मद्रास, ठीक है। देखिए ये भी प्रश्न आपका हो गया। अगला प्रश्न देखिए, सन उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन जो हुआ था कहाँ पे हुआ था? तो लाहौर में। देखिए प्रश्न कैसे पूछेगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कहाँ पे हुआ था? तो लाहौर में। ये लाहौर कहाँ पे है? तो पाकिस्तान में। अब देखिए मानचित्र में देखेंगे तो ये वाला भाग जो पूरा है ये पाकिस्तान है। पाकिस्तान में यहाँ के करीब पड़ता है आपका लाहौर, तो यहाँ लिख सकते हैं लाहौर। देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे आप? लाहौर, ठीक है। तो ये वाला भाग क्या हो गया आपका? लाहौर हो गया। तो इस प्रकार से इस प्रश्न को आप जरूर ध्यान दीजिएगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर क्या है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था आपका मुंबई में हुआ था। और कब हुआ था? तो अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में ए ओ ह्यूम के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का क्या किया गया था कि गठन किया गया था, ठीक है। तो ये प्रथम अधिवेशन कहाँ पे हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का? तो मुंबई में। तो आप देखिए यह है आपका मानचित्र। मानचित्र में ये क्या है आपका मुंबई। मुंबई में यहाँ पे आप भर सकते हैं प्रथम अधिवेशन, प्रथम अधिवेशन, अधिवेशन जो हुआ था ना। तो इस प्रकार से आप मानचित्र को इस प्रकार से आपको भरना है। समझ में आ गया होगा ना। कहीं पे कोई भी डाउट आपको लगता है तुरंत कमेंट बॉक्स में आप लिखिए, उसका आंसर आपको तुरंत देंगे, ठीक है। ये जो इतिहास से संबंधित आपके इंपॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन थे आप सभी को करा दिए, इससे एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला है, ठीक है। बार बार ये चीज़ बोल रहे हैं कि एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपके सामने ये सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है जो आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज कल के पेपर में आएगा, वही क्वेश्चन यहाँ पे आप सभी को बताने वाले हैं। थोड़ा सा यहाँ पे जो घेरे हैं उसको थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लीजिएगा। बस यहाँ पे प्रश्न देखिए, गेहूँ का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आपसे पूछेगा तो देखिए पहले नंबर पे पंजाब है और उत्तर प्रदेश, इन दोनों में से कोई भी आप राज्य को भर सकते हैं। इसलिए कि गेहूँ का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो देखा जाए आपका उत्तर प्रदेश और पंजाब दोनों राज्य हैं। यहाँ पे गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? पंजाब भरना है या उत्तर प्रदेश, दोनों आपको राज्य भर के बता देते हैं। जो आपको लिखना होगा लिख सकते हैं, दोनों यही आंसर आपका सही होगा। देखिए ये है आपका पंजाब। पंजाब में आप इस तरह करके लिख सकते हैं क्या, गेहूं का उत्पादन क्या होता है, गेहूं, गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य। या इसके अलावा आप यहाँ पे लिख सकते हैं गेहूं का, तो गेहूं का एक उत्पादक राज्य क्या है आपका, उत्तर प्रदेश भी है। तो आपसे प्रश्न देखिए कैसे पूछता है, तो जो प्रश्न पूछता है वही लिखे हैं। आपसे पूछता है कि गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो आप लिखिएगा पंजाब या उत्तर प्रदेश। यदि पंजाब लिखते हैं तो आप पंजाब यहाँ पे भर दीजिएगा, यदि आप उत्तर प्रदेश लिखते हैं तो उत्तर प्रदेश में यहाँ पे भरिएगा, ठीक है।
अब देखिए अगला प्रश्न आपसे पूछता है, हर साल सर्वाधिक जूट उत्पादक राज्य कौन सा है? तो सर्वाधिक जो जूट उत्पादक होता है आपका पश्चिम बंगाल में होता है। इस प्रश्न को भी आप ध्यान रखिएगा, सर्वाधिक जूट का उत्पादन पश्चिम बंगाल में। अब देखिए मानचित्र कैसे भरेंगे, तो ये है आपका बांग्लादेश, बांग्लादेश के बगल में पड़ता है ये पश्चिम बंगाल, तो यहाँ पे भरेंगे पश्चिम बंगाल दिखा दिए। फिर इसमें क्या है कि जूट का उत्पादन होता है, किसका? जूट का उत्पादन, उत्पादन, ठीक है। और ये है क्या, तो आप सभी को तो पता हो गया कि है क्या, तो ये आपका है, ठीक है, पश्चिम बंगाल, ठीक है। अब अगला देखिए, काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? तो काफ़ी का सबसे बड़ा जो उत्पादक राज्य है आपका कर्नाटक है, ठीक है। काफ़ी का याद रखिएगा, कहाँ से कर्नाटक याद रख सकते हैं, ठीक है, कहाँ से कर्नाटक याद रखिएगा। काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कर्नाटक। अब देखिए मानचित्र में कर्नाटक कहाँ पे पड़ता है, तो देखिए ये है आपका महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद ये पड़ता है आपका कर्नाटक, तो यहाँ पे लिख सकते हैं कॉफ़ी, क्या लिख सकते हैं इसमें? कॉफ़ी, ठीक है। यहाँ पे आप लिख लीजिएगा कॉफ़ी। कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? कर्नाटक है, ठीक है। समझ में आ गया होगा इसका आंसर। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न है, चावल का उत्पादक राज्य। चावल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? तो आपका पश्चिम बंगाल है। तो आप कहाँ पे भरेंगे चावल का उत्पादक राज्य? आप पश्चिम बंगाल भरिएगा। तो देखिए आपके सामने मानचित्र है, मानचित्र में ये बताया है पश्चिम बंगाल, यहीं पे आपके क्या है चावल का उत्पादक राज्य, तो यहाँ पे लिख दिए चावल, चावल के उत्पादक, उत्पादक राज्य, ठीक है। तो चावल का उत्पादक राज्य और जूट का उत्पादक राज्य में अग्रसर कौन है? तो आपका पश्चिम बंगाल है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य याद रखिएगा। तो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? आपका गुजरात है। तो आप मानचित्र में देखिए गुजरात कहाँ पे है, तो ये तो गुजरात आपको नक्शा में याद हो गया होगा कि ये है आपका गुजरात, यह मूंगफली का यहाँ पर उत्पादन होता है। तो लिख सकते हैं मूंगफली, मूंगफली, फली। तो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य या मूंगफली के सबसे अधिक मात्रा में कहाँ पर उत्पादन होता है? तो ये होता है आपका गुजरात में, तो ये है आपका गुजरात, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल, गन्ना का उत्पादक राज्य, ये सभी को पता होगा कि गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पे होता है? उत्तर प्रदेश में। तो देखिए ये है आपका उत्तर प्रदेश, यहीं पे आप लिख सकते हैं गन्ना, यानी गन्ना का उत्पादन कहाँ पे होता है? उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न देखिए, चाय उत्पादक क्षेत्र यानी कि चाय का उत्पादन कहाँ पे होता है? तो ये होता है आपका असम में, ठीक है। तो चाय के उत्पादक राज्य कौन से है? असम। तो आप देखिए असम कैसे भरेंगे, तो देखिए ये है आपका मानचित्र, इसमें देखिए ये पूरा भाग क्या है आपका असम है, और यहाँ पर लिख सकते हैं चाय समझने के लिए, ठीक है। जैसे भरें इस तरह आप एक बार भर लीजिए मानचित्र, आपको प्रश्न कह रहे हैं ना कि आप भरेंगे मानचित्र को तो उसके साथ में याद हो जाएगा। तो चाय का उत्पादक राज्य क्या है? असम है।
रबड़ उत्पादक राज्य, तो रबड़ का उत्पादन जो होता है आपका केरल में होता है। तो रबड़ का उत्पादक राज्य कौन है? तो केरल है। तो देखिए अब केरल कहाँ पे है? तो केरल जो होता है कर्नाटक के नीचे ये पड़ता है केरल, और केरल में क्या है? रबड़ का उत्पादन। तो रबड़ का उत्पादन कहाँ पे सर्वाधिक होता है? तो ये होता है कर्नाटक केरल में, ठीक है। इस प्रकार से भरिएगा। अगला प्रश्न देखिए, कपास उत्पादक राज्य, यानी कपास का उत्पादक पूछता है तो कपास का दो जगह उत्पादन होता है, एक गुजरात में एक महाराष्ट्र में। तो अब दोनों में से जो आपको आंसर उस समय याद होगा, दोनों में से कोई भी राज्य भर दीजिएगा, आपको पूरे का पूरे उस पर नंबर मिलेगा। तो कपास उत्पादक राज्य कौन सा है? तो गुजरात या महाराष्ट्र। अब दोनों राज्यों को भर के बता देते हैं। देखिए कपास का उत्पादन आपका महाराष्ट्र में भी होता है, तो कपास लिख दीजिए समझने के लिए, और ये गुजरात में भी आपका क्या होता है, कपास का उत्पादन होता है। तो दोनों राज्यों में से कोई भी राज्य आपको जो याद होगा भर दीजिएगा, आपका आंसर हंड्रेड परसेंटेज करेक्ट होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपके जितने भी इम्पोर्टेंट सवाल, गेहूँ, मूंगफली, चावल, ये जितने भी उत्पाद इम्पोर्टेंट थे आप सभी को बता दी, इसको एक बार देख लीजिए। जैसे गेहूँ का उत्पादक राज्य क्या है? पंजाब है। गन्ना और गेहूँ का उत्पादक राज्य आपका क्या है? उत्तर प्रदेश है। चाय का उत्पादक राज्य अग्रसर में देखें तो आपका क्या है? असम है। इसके अलावा चावल का उत्पादन और जूट का उत्पादन दोनों कौन है? पश्चिम बंगाल है। कपास का उत्पादन देखा जाए तो कपास एक महाराष्ट्र में भी होता है, कपास आपका क्या वहाँ पे होता है? गुजरात में भी होता है। काफ़ी का उत्पादक राज्य देखा जाए तो कर्नाटक है, और यहाँ पे रबड़ उत्पादक राज्य आपका क्या है? केरल है। ये जितने भी इम्पोर्टेंट आपके क्वेश्चन थे वो सभी क्वेश्चन आपको कराए हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका है बाँध से संबंधित, ये भी बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज आता है। देखिए यहाँ पे सभी आठ बाँध है, इस आठ बाँध के बाहर एक भी बाँध आपका जाने वाला नहीं है। और नदी से संबंधित है, जो कभी-कभी आपके बोर्ड के एग्जाम में नदी भी पूछ लेता है। यहाँ पे ये सभी आपके जो क्वेश्चन बनते हैं सभी क्लियर हो जाएगा, एक बार बस ध्यान से देख लीजिए और इसको आपको मानचित्र पे भर के भी बताएंगे, ठीक है। देखिए पहला है कि हीराकुंड बांध, तो आप जैसे लिखें इसी तरह एक बस लिख दीजिएगा, प्रश्न याद हो जाएगा। हीराकुंड बांध कहाँ पे है? तो आपका उड़ीसा राज्य में, और किस नदी पर? तो महानदी पर। तो इसका मतलब आपसे हीराकुंड बांध बोलेगा तभी भी उड़ीसा में बना दीजिएगा, और महानदी आपसे पूछेगा तभी भी उड़ीसा में बना दीजिएगा। तो देखिए आप उड़ीसा है कहाँ पे? तो देखिए ये है आपका मानचित्र। मानचित्र में देखिए ये पड़ता है आपका उड़ीसा। उड़ीसा में ही देखिए आपको दोनों चीज़ लिख देते हैं, एक हीराकुंड बांध है, क्या है? हीराकुंड बांध, हीराकुंड बांध हो जाएगा आपका बांध। इसके अलावा महानदी यहीं पे है तो महानदी भी यहाँ पे लिख लीजिए याद करने के लिए, महानदी, ठीक है। तो आपको हीराकुंड बांध पूछेगा तो आप उड़ीसा में भरिएगा, महानदी भी पूछेगा तो आपको उड़ीसा में ही लिखना है, ठीक है। हीराकुंड बांध पूछे किस नदी पर है तो महानदी पर है, ठीक है। एक बार सिर्फ प्रश्न को देख लीजिए। अगला प्रश्न देखिए, तुंगभद्रा बांध। तो आपसे देखिए हीराकुंड बांध पूछता है, तुंगभद्रा बांध बहुत कम बोर्ड के एग्जाम में आता है, लेकिन आप तुंगभद्रा बांध को भी देख लीजिए।
देखिए यहाँ तुंगभद्रा बांध के बारे में पूछता है तो तुंगभद्रा बांध जो होता है तुंगभद्रा नदी पर ही है और किस राज्य में है? तो कर्नाटक में है। तो देखिए आप कैसे भरेंगे, तो अभी कर्नाटक आपको बताएं, ये वाला राज्य क्या है? कर्नाटक। और यहाँ पे क्या पाया जाता है? तुंगभद्रा, तुंगभद्रा बांध। और यहाँ पे ही दिखा दिया तुंगभद्रा नदी, तुंगभद्रा नदी, ठीक है। तो तुंगभद्रा बांध जो है तुंगभद्रा नदी पर ही है और कहाँ पे है? तो ये है आपका यहाँ पे कर्नाटक में, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगला देखिए भाखड़ा नांगल बांध, ये इंपॉर्टेंट। देखिए हीराकुंड बांध हुआ और ये भाखड़ा नांगल बांध हुआ, ये इंपॉर्टेंट है। भाखड़ा नांगल बांध सतलज नदी पर है और कहाँ पे होता है? पंजाब हिमाचल प्रदेश की सीमा पर होता है। देखिए पंजाब और हिमाचल प्रदेश है कहाँ पे? तो ये है आपके मानचित्र। मानचित्र में देखेंगे तो ये पंजाब है और ये हिमाचल प्रदेश है और इसकी सीमा पर क्या है आपका भाखड़ा नांगल बांध है। तो चलिए देखिए आप कैसे दिखाएंगे भाखड़ा नांगल बांध, भाखड़ा नांगल बांध, भाखड़ा नांगल बांध हो गया, ठीक है। और किस नदी पर यह है? तो ये आपका सतलज नदी पर है। नदी का नाम भी आप साथ में याद रखिएगा। अगला देखिए सलाल बांध, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है सलाल बांध भी, इसको भी ध्यान रखिएगा। सलाल बांध जो है आपका कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है और किस नदी पर है? चिनाब नदी पर है। तो आपसे पूछता है कि सलाल बांध कहाँ पे है? तो जम्मू कश्मीर में है। तो मानचित्र में देखिए कैसे दिखाएंगे, तो देखिए आप जब देखेंगे मानचित्र तो ये आपका पड़ता है जम्मू कश्मीर और यहीं पे आप दिखा सकते हैं इस तरह करके, और यहाँ पे चाहे तो यहाँ पे लिख सकते हैं इसको, और क्या लिखेंगे यहाँ पे? सलाल बांध, सलाल बांध, सलाल बांध देख लीजिएगा। और ये किस नदी पर है? तो नदी का नाम भी आप साथ में याद रखिएगा, चिनाब नदी, ठीक है। देखिए अगला जो बांध है ये भी आपका क्या है, इंपॉर्टेंट ही एकदम है, एकदम इंपॉर्टेंट है कि टिहरी बांध कहाँ पे है? तो टिहरी बांध जो पड़ता है आपका उत्तराखंड में और किस नदी पर है? भागीरथी भिलांगना नदी के संगम पर। आपसे जो प्रश्न पूछेगा बस ये पूछता है कि टिहरी बांध कहाँ पे है, मानचित्र में दिखाइए। तो टिहरी बांध जो होता है उत्तराखंड राज्य में है। तो देखिए आपका ये मानचित्र है, मानचित्र में देखिए ये आपका पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश के यहाँ पे आपका है उत्तराखंड, और यहाँ पे आप दिखा सकते हैं टिहरी बांध। क्या दिखाएंगे? टिहरी बांध, ठीक है। इस प्रकार से बस आप दिखा दीजिए टिहरी बांध, हो गया ना। सभी प्रश्न समझ में आ रहा होगा आपको। इसके अलावा देखिए एक है आपका सरदार सरोवर बांध। सरदार सरोवर बांध जो है तो नर्मदा नदी पर होता है और गुजरात में। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना है, तो सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर और गुजरात राज्य में है। यहाँ से पूछता है कि नर्मदा नदी पर बांध दिखाइए तो सरदार सरोवर बांध है, ठीक है। तो देखिए आप गुजरात राज्य में कैसे दिखाएंगे, तो ये देखिए आपका मानचित्र है। अब ये है आपका गुजरात, गुजरात में क्या दिखाना है? सरदार सरोवर बांध, तो यहाँ पे आप दिखा दीजिएगा सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध। और नदी भी दिखाना होगा तो यहीं पे आप नदी भी दिखा सकते हैं। कौन सी नदी? नर्मदा नदी, नर्मदा नदी। ठीक है, तो यानी सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर है। तो इस प्रकार से इस मानचित्र को देख लीजिए एक बार। राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पे है? तो राणा प्रताप सागर बांध राजस्थान में है। देखिए रा से राजस्थान याद रख सकते हैं। और किस नदी पर है? चंबल नदी पर। तो राजस्थान में राणा प्रताप सागर बांध दिखा देते हैं। तो देखिए राजस्थान है कहाँ पे? तो ये है आपका पूरा भाग है राजस्थान। राजस्थान में आप पूरा लिख सकते हैं राणा प्रताप सागर बांध। ठीक है, इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पे है? तो राजस्थान में है, तो आप इसको यहाँ पे भर सकते हैं। अगला और लास्ट क्वेश्चन है अब, नागार्जुन सागर बांध कहाँ पे है? तो नागार्जुन जो सागर बांध है आपका तेलंगाना राज्य में है। और किस नदी पर है? तो कृष्णा नदी पर है। ये भी आपको ध्यान देना है कि नागार्जुन सागर जो बांध है कहाँ पे है? तो तेलंगाना। और किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर है। तो चलिए आप तेलंगाना दिखाते हैं आपको कहाँ पे है। तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। देखिए ये वाला भाग जो पड़ता है आपका आंध्र प्रदेश है। कौन सा भाग है? ये पूरा आंध्र प्रदेश है। जबकि ये वाला जो कटा हुआ भाग इधर है ये आपका तेलंगाना है। और तेलंगाना में कौन सा दिखाना है? तो नागार्जुन सागर बांध। यहाँ पे आप नागार्जुन सागर बांध लिख दीजिए। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं नागा, नागार्जुन, ठीक है, नागार्जुन सागर बांध, ठीक है। और नदी भी कृष्णा नदी को दिखाना होगा तो इसी में कृष्णा नदी भी आप दिखा दीजिएगा, ठीक है। तो जितना पता है आपको मानचित्र वाले सवाल, इससे एक भी क्वेश्चन बाहर जाने वाला नहीं है। बस एक दो बार वीडियो को देख के सिर्फ हल्का सा प्रैक्टिस कर लीजिए, आप कल के बोर्ड के एग्जाम में पूरे के पूरे प्रश्न आप सही करके आएंगे। एक बार और बता देते हैं, देखिए टिहरी बांध कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। सलाल बांध कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है। भाखड़ा बांध कहाँ पे है? तो ये क्या है? हिमाचल प्रदेश और पंजाब के सीमा पर है। राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पे है? तो ये है आपका राजस्थान में। इसके अलावा नर्मदा नदी कहाँ पे है? तो नर्मदा नदी आपका गुजरात में दिखाइएगा। इसके साथ में सरदार सरोवर बांध कहाँ पे है? तो सरदार सरोवर बांध आपका गुजरात में है। और साथ में देखिए इधर नीचे आ जाइए, इधर तुंगभद्रा नदी दिखाएंगे तो ये तुंगभद्रा नदी कर्नाटक में दिखाइएगा। तुंगभद्रा बांध भी आपका कहाँ पे है? कर्नाटक में, ठीक है, इसको देख लीजिए एक बार। इसके अलावा नागार्जुन सागर बांध कहाँ पे है? तो नागार्जुन सागर बांध आपका तेलंगाना राज्य में है। और एक आपका होता है हीराकुंड बांध जो महानदी पर स्थित है। तो महानदी और हीराकुंड बांध कहाँ पे है? तो ये दोनों आपका पड़ता है, अ, उड़ीसा राज्य में। तो ये थे कुछ इम्पोर्टेंट जितने भी मानचित्र के आपके सवाल थे। जितना आपको बताएं इससे बाहर एक क्वेश्चन भी नहीं जाने वाला है। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को एक दो बार ज़रूर देख लीजिए, आप क्वेश्चन 10 नंबर अपना फिक्स कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।